Hello and welcome to Sports Tak. सबसे पहले तो टीम इंडिया की जबरदस्त और ऐतिहासिक जीत, क्योंकि रनों के मार्जिन से ये सबसे बड़ी जीत है, उसकी आपको ढेरों बधाई। और अब आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं रोहित शर्मा जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी, तो रोहित शर्मा का स्काउटिंग सिस्टम, रोहित शर्मा ने एक ऐसे यंग यूनिट तैयार करी और इसमें उनकी स्काउटिंग का क्या रोल है उस पर बात करेंगे। साथ ही साथ अब काफी चर्चा यह भी हो रही है कि इंडिया जिस तरीके की पिचेस पर खेल रही है उसके पीछे की सोच क्या है, तो रोहित शर्मा ने इस पर बात रखी है। और क्या अब हमें आगे रांची में, धर्मशाला में वो RANK TURNERS दिखने वाले हैं, पिच पर क्या कुछ कहा है। और SARFARAZ पर, SARFARAZ KHAN जिनका जबरदस्त डेब्यू रहा, दोनों, दोनों ही पारियों में उन्होंने हाफ सेंचुरी मारी, SARFARAZ के बारे में रोहित शर्मा ने क्या बात कही है और उन्हें क्या कुछ लगा था SARFARAZ के लिए, यह भी आपको बताएंगे। एक एक करके जो है पॉइंटर्स पर आते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं रोहित शर्मा स्काउटिंग सिस्टम की। रोहित शर्मा स्काउटिंग सिस्टम की यहां पर बात करेंगे तो YASHASVI JAISWAL के बारे में जब उनसे पूछा गया तो रोहित शर्मा का जवाब ये था कि अभी मैं उन पर कुछ कहूंगा नहीं ज्यादा, और पहले भी उनको पता है कि वक्त चल रहा है उनका, वो बल्लेबाजी कर रहे हैं, जबरदस्त बैटिंग कर रहे हैं, तो उनका ये कहना था कि उन पर मैं अभी ज्यादा कहूंगा नहीं, वो अपना मस्त खेल रहे हैं। आपको याद आएगा कि इसी तरीके से रोहित शर्मा जब एक वक्त पर ऋषभ पंत एकदम प्राइम फॉर्म में थे तो उन्होंने कहा कि ऋषभ पंत से हम कहते हैं कि आपको सोचने की जरूरत नहीं है, सोचने वोचने का काम, टेंशन लेने का काम हमारा है, आप जाओ अपने आप को एक्सप्रेस करो। तो शायद यही जो मैसेज है वो YASHASVI JAISWAL को भी दे रखा है, जिन्होंने जबरदस्त डबल हंड्रेड मारी इस मुकाबले में भी, और उनकी पारी की हर कोई बात कर रहा है और पूरी दुनिया YASHASVI के जो, जो अंदाज है, जिस तरीके से उन्होंने जेम्स एंडरसन को मारा, उसकी जो है फैन हो चुके हैं। आप जेम्स एंडरसन की इस तरीके की पिटाई कम ही देखते हो। तो पहले मैं एग्जैक्ट आपको बता देता हूं कि उन्होंने YASHASVI JAISWAL के लिए क्या कुछ कहा और फिर हम बताएंगे कि स्काउटिंग सिस्टम, आज तो उन्होंने नहीं कहा है कुछ, लेकिन आज से तकरीबन चार साल पहले रोहित शर्मा ने ही उनको एक तरीके से स्काउट करिए, क्योंकि मुंबई से ही वो भी आते हैं, मुंबई से रोहित शर्मा ने अपनी क्रिकेट खेली, तो मुंबई सर्कल्स में क्या कुछ चल रहा होता है उनको पता होता है, क्रिकेट भी वो फॉलो कर रहे होते हैं। जो SARFARAZ वाली बात पर हम आएंगे और आपको बताएंगे, समझाएंगे उस पर भी। तो रोहित शर्मा ने YASHASVI JAISWAL के लिए पहले आपको दिखा देते हैं कि क्या कह दिया था तकरीबन चार साल पहले। ये आप देख रहे हैं, ये जो पोस्ट YASHASVI JAISWAL ने डाला था, ये उन्होंने डाला था विजय हजारे के जब उनकी पारी आई थी डबल हंड्रेड, उन्होंने दोहरा शतक मारा था और ये मारा था उन्होंने सोलह अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस पर पोस्ट उन्होंने किया था इकतीस मार्च दो हज़ार बीस। तो रोहित शर्मा का कमेंट आप देख लीजिए, नीचे लिखा हुआ है नेक्स्ट सुपरस्टार, और आज की तारीख में बिल्कुल सही साबित होता है। और रोहित शर्मा ने तब बोल दिया था जब YASHASVI ने आईपीएल नहीं खेला था, जब YASHASVI ने उस तरीके से इंडिया की बात नहीं हो रही थी, डोमेस्टिक में इतनी ज्यादा आग नहीं लगाई थी, और कहीं ना कहीं कह सकते हैं वो अंडर नाइनटीन के वहां सर्कल्स में थे। और लोगों का सवाल भी था, देखिए नीचे उनसे पूछ रहे हैं when will he open with you. YASHASVI JAISWAL ने रोहित शर्मा को जो है एक तरीके से वहां पर रिप्लाई कर रखा है, इमोजी जो हाथ जोड़ जोड़ के रिस्पॉन्ड कर रखा है। पर आज देखिए ओपन कर रहे हैं साथ में, और आज वो कह रहे हैं कि यार मैं कुछ नहीं कहूंगा, आज उनका गेम एक तरीके से अपना आप बोल रहा है। लेकिन तकरीबन चार साल पहले वो बता चुके थे कि नेक्स्ट सुपरस्टार, यानी कि जंगल में जो अगला शेर है, वो जो नया शेर है, वो उनको दिख गया था, वो थे YASHASVI JAISWAL, और कमाल की उनकी पारी रही। तो स्काउटिंग रोहित शर्मा जिस तरीके से देखते हैं। अब SARFARAZ की बात कर लेते हैं कि SARFARAZ पर क्या कुछ कहा। जैसे मैंने कहा कि मुंबई क्रिकेट और वो फॉलो भी कर रहे होते हैं, देख भी रहे होते हैं, तो उन्होंने ये कहा कि यार क्योंकि मैंने SARFARAZ को खेलते हुए बहुत ज्यादा नहीं देखा था, ऑब्वियसली ROHIT शर्मा खुद भी अपने इंटरनेशनल क्रिकेट कमिटमेंट्स में रहते हैं, चाहे वो आईपीएल हो, बहुत ज़्यादा उन्होंने खेलते हुए नहीं देखा था, पर उन्होंने कहा जितना भी मैंने मुंबई के साथी खिलाड़ियों से सुना था, चाहे वो उनके साथ ही रहे हों या पहले के रहे हों या फिर अभी जो इन्वॉल्व है गेम में, उन्होंने ये कहा था कि SARFARAZ हमेशा जो है टफ रन्स बनाते हैं। SARFARAZ ने जब मुश्किल में रही है टीम तब रन बनाए और ये सत्तर सौ नहीं दो सौ तीन सौ उस तरीके के रन्स बनाए हैं। और कहीं से भी जो हम कहते हैं कि डेब्यू पे नर्वसनेस, नर्वस एनर्जी एक तरीके की होती है, वो इनको इंपैक्ट नहीं करी। हाँ, हालांकि इमोशनल जरूर थे, लेकिन उसके बाद वो हर एक तरीके से चाहते थे कि मैं टीम के लिए क्या कर सकूं, चाहे मैं फील्डिंग में हूं, चाहे मैं बल्लेबाजी में हूं, और वो उन्होंने इंपैक्ट दिखाया भी। दोनों जो इनिंग्स रही उनकी बल्लेबाजी से हाफ सेंचुरीज हैं नो डाउट। पहली पारी में ROHIT का शतक, जडेजा का शतक, फिर दूसरी पारी में YASHASVI का दोहरा शतक, शुभमन के 91। बट जो SARFARAZ की पारी ने इंपैक्ट और इंपेटस दिया टीम इंडिया की जो इनिंग्स चल रही थी, वो अपने आप में बहुत खास था। और इस मैच में जो इंग्लैंड के जो शोल्डर्स ऑलरेडी गिरे हुए थे उनको गिराने में भी काम आया। तो SARFARAZ के लिए उन्होंने यही सब कहा, डिफिकल्ट रन की बात करी, उनकी वैल्यू करी, और उन्होंने कहा कि उनका माइंडसेट पता चलता है कि बड़े रन्स बनाते हैं वो। साथ ही उन्होंने बोला कि भूख है और कुछ तो उनमें रही होगी चीज कि इतना ज्यादा उन्होंने कंसिस्टेंटली अच्छा किया था डोमेस्टिक क्रिकेट में, और ये सब उन्होंने मुंबई प्लेयर से सुना था, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि उन्होंने खेला नहीं था बहुत, तो वो ये उन्होंने इमोशनल वाला पॉइंट किया और उस उन्होंने बोला कि गेम में जो डिफरेंस है उनको वो दिखा भी कि किस तरीके से उनने फर्क पैदा किया। तो बड़े इंपॉर्टेंट जो चीज उनकी निकल कर आई और उन्होंने कहा कि उनको खुला छोड़ दो, वो काम कर देंगे, और SARFARAZ ने बखूबी अपना काम किया। तो ये तो, ये तो हो गया स्काउटिंग फ्रंट पर। बाकी इस जीत को बड़ा खास बताया उन्होंने, उन्होंने इस चीज पर भी एम्फेसिस दिया कि किस तरीके से एक यंग टीम है, दो दो खिलाड़ियों का डेब्यू हो रहा था जिसमें ध्रुव जुरेल और SARFARAZ हैं, और आपकी जो सिचुएशन रही थी मैच में, कैसे वापसी लगाई, किस तरीके की परफॉर्मेंस करी। पूछा भी गया कि जब रन्स बना रहे थे, जिस तरीके से बेन डकेट ने वो पारी खेली थी और बड़ी तेजी से रन्स बना रहे थे, तो उस टाइम क्या सोचती, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, बट हम कंट्रोल जो है मैं गेंदबाज को देता हूं, उस टाइम पर डिस्कशन जरूर कर रहे होते हैं और फिर देखते हैं। और उन्होंने ये कहा कि वो अच्छी बॉलों पर भी उस टाइम मार रहे थे, चाहे ओली पोप ने किया, चाहे बेन डकेट ने किया, तो वो आपको देखना समझना पड़ता है। और उसके बाद टीम इंडिया ने जो वापसी करी वो मैंने आपको बताई। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट पिचेस को लेकर मैं कह रहा था कि भाई पिचेस जो हमें देखने को मिली, इस तरीके की पिचेस आपको नहीं दिख रही थी भारत में जब हम टेस्ट क्रिकेट खेल रहे थे। तो उन्होंने कहा है कि ऐसी पिचेस पर भी हमने मुकाबले जीते हैं। उन्हें हाँ ये माना आगे कि TURNERS हमारी स्ट्रेंथ है जो कि हमें बैलेंस भी देते हैं और हमने बीते कुछ समय में वो किया। यहां पर उन्होंने एक थोड़ा सा कहा कि आगे भी मिलेंगी ऐसी चीज और वो एडवांटेज भी मिलती रहेगी ऐसी, ये नहीं साफ किया कि आगे क्या आपको ऐसी पिचेस मिलती है, पर उन्होंने ये कहा कि हर एक चीज हम कंट्रोल नहीं करते, पिचेस क्यूरेटर्स देते हैं, हम दो तीन दिन पहले पहुंच रहे हैं तो उसमें नेचर हम अपने हिसाब से बहुत ज्यादा बदल नहीं सकते, जो एक तरीके से बात राहुल द्रविड़ ने भी कही। और यहीं पर जब साउथ अफ्रीका में भारतीय टीम टेस्ट मैच जीती, उसका भी उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया कि हम अलग अलग पिचेस पर अच्छा करते हैं। साउथ अफ्रीका का वो विकेट आपने देखा था जो शायद ROHIT शर्मा ने उस दिन बात कही थी, और आज भी वही था कि जो क्रिटिसिज्म उन्होंने किया था कि ऐसी विकेट पर तो कोई कुछ नहीं बोला, भारत में RANK TURNERS पर बात करते हैं, तो उन्होंने बोला कि हम जो है किसी भी विकेट पर करते हैं, जो साउथ अफ्रीका में भी आपने देखा। और फिर उन्होंने बोला कि अलग अलग इस सीरीज में भी जो हमें देखने को मिली, Hyderabad, Vizag, different different wickets आपको देखने को मिली, और राजकोट में डिफरेंट विकेट थी। और फिर उन्होंने कहा कि RANK TURNERS अगर मिलती हैं तो RANK TURNERS पर भी खेल लेंगे। तो उन्होंने ये थोड़ा सा जो है कहते हैं ना कि बैज़बॉल को थोड़ा सा इशारों इशारों में जो हम कहते हैं कि माइंड गेम चल रहे हैं, तो उसमें उन्होंने कहा है कि RANK TURNERS भी मिले तो उसमें भी हम खेल लेंगे। बाकी उनके शतक के बारे में पूछा गया, उनके रन, उन्होंने कहा कि मेरे लिए हर एक शतक इंपॉर्टेंट होता है, मैं रेट नहीं करता हूं ऐसे, मेरे लिए हर एक रन, हर एक शतक जो देश के लिए आता है, इंडिया के लिए आता है, वो इंपॉर्टेंट है, आपकी टीम के लिए कॉन्ट्रीब्यूट करता है और अच्छा लगता है जब आपकी परफॉर्मेंसेज आती हैं। बाकी जडेजा की उन्होंने बड़ी तारीफ करी कि जडेजा जिस तरीके से खेल रहे हैं बीते कुछ समय से उनकी कंट्रीब्यूशन रही है एज बतौर बल्लेबाज भी, और साथ ही उन्होंने कहा कि यहाँ पर तो उनका घर था तो बेहतर समझते थे कंडीशंस को और वो बहुत अच्छी बल्लेबाजी भी कर रहे हैं बीते कुछ समय में। उन्होंने उस चीज़ की भी यहाँ पर तारीफ करी और बात करी कि भाई जडेजा की जो कॉन्ट्रीब्यूशन रही हैं भारतीय टेस्ट टीम में वो बहुत ही खास रही हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स थे, किस तरीके के बातें रही ROHIT शर्मा से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में निकल कर आई। एग्जैक्ट मैं आपको फिर बता देता हूं कि YASHASVI के लिए उन्होंने कहा था कि कुछ बोलूंगा नहीं, सब बात ऑलरेडी कर रहे हैं, अच्छी फॉर्म में, इससे ज्यादा मैं आगे क्या कहूं। लेकिन हमने आपको बताया कि ROHIT शर्मा ने बहुत पहले उनमें वो चीज देख ली थी। और अगर आप इस पोस्ट पर अब जाएं उनके YASHASVI के इंस्टा पे, तो उस दौरान जब कमेंट सेक्शन में आप ये कमेंट ढूंढेंगे तो हर कोई यही लिख रहा है कि ROHIT शर्मा का कमेंट्स देखने आए हो, ROHIT शर्मा का कमेंट्स देखने आए हो। लेकिन हमने आपको आईपीएल के वक्त पर जब YASHASVI JAISWAL वो परफॉर्मेंसेस दे रहे थे तब भी ये स्टोरी करी थी और तब भी बताया था कि किस तरीके से ROHIT शर्मा ने उनको बड़ी जल्दी ही पहचान लिया था, उनके जो, उनका जो हुनर है, जो टैलेंट है। और बाकी इस चीज से वो हैरान थे कि टेस्ट मैच आज ही खत्म हो गया। उन्होंने कहा कि रन से ज्यादा हम देख रहे थे कि ओवर्स कितने चाहिए होंगे इंग्लैंड को ऑल आउट करने के लिए, और हमारे माइंड में कहीं भी नहीं था कि हम इनको आज ही ऑल आउट कर देंगे। तो वो इस तरीके से कह रहे हैं कि आज शायद जो बॉलिंग यूनिट ने जो परफॉर्म किया आखिर में, उससे थोड़ा सा वो प्लेजेंटली सरप्राइज हुए कि भाई आज ही मैच खत्म हो गया, उनको लग रहा था कि मैच कल तक जाएगा। तो ये पॉइंटर्स थे ROHIT SHARMA PRESS CONFERENCE से, उनका स्काउटिंग सिस्टम और RANK TURNERS। आपको क्या लग रहा है कि आगे आपको RANK TURNERS क्या वो दिख सकते हैं? भारत क्योंकि सीरीज में एडवांटेज पर आ चुका है, तो हमें लग रहा है वो रिस्क तो नहीं लेंगे RANK TURNERS वाला, क्योंकि वहां पर ऑपोजिशन के स्पिनर्स भी प्ले में आते हैं। लेकिन थोड़ा सा उन्होंने जो माइंड गेम्स के चलते जो है, हालांकि पिच पर चर्चा हुई तो उन्होंने कह दिया यही कि हम तो हर एक तरीके के विकेट पर जीतते हैं और अगर RANK TURNERS भी मिले ना तो उस पर भी खेलेंगे और जीतेंगे। तो ये पूरी अपडेट थी ROHIT शर्मा की पीसी से। अगर वीडियो इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर भी करें, सब्सक्राइब नहीं किया अगर आपने अभी तक Sports Tak को तो सब्सक्राइब जरूर करें। वेबसाइट भी है हमारी W W W dot the sports Tak dot com और साथ ही साथ Sports Tak की ऐप है वो भी जरूर डाउनलोड करें।